मेरे प्रियात्वन, आज इस बैस काट शोदाहम दिवस है, और इसका टापिक है पुस्तक से शरित्र का मतलाओ, आज 20 पुस्तक दिवस है, और हम सब लोग एक साथ एक घंटे तक पुस्तके पढ़ी, माश्र बताते हैं कि 2004 से वे पुस्तकों का पढ़ना सुरू किये, और कहते हैं कि उनका ज्ञान भंडार सभी आयामों में बढ़ने लगा, कहा गया है, पुस्तके प्रबुद्धता के लिए त्रिब्र और सबसे छोटा मार्ग है, इसके बाद है वे पुस्तकों से घरने लगे हैं, हर पुस्तक उनके लिए गुरू की भाती हो गई, हम पुस्तक पढ़ने से पहले और पढ़ने के बाद विल्कुल ही बदल जाते हैं, हमने लाखों की तादे प्रिंट कराकर मुठने लोगों को बाटी है, मैं आत्मकता की पुस्तके लोगों को पढ़ने के लिए प्रिरिद करता हूं, जब हम पढ़ते हैं तो उस मास्टर से जुड़ जाते हैं, जीवन के हर छेतर में एक गुरु मिलते हैं, हमें लगतार सिखते रहना हैं, मैंने इस एक पुस्तक को 45 मिनट में ही समाप्ट कर ली है, इस से सोच बदन जाती है, और सोच चरित्र पों बदन देती है, 20 साल पहले मेरी सोच बतल गई थी, मैं चाइनीज मॉंस्टर लाओट सू, बारबरा मरसीनिया, ओशो, शारे महां में अध्याप में गुरु तो पुस्तकें पढ़ी, पत्री जी के पास हमेशा दस किताबें पढ़ी रहती थी, दुनिया रात में जब सो जाती थी, तब उस सर्फिस देडिंग करके इन्हे समाफ करते थी, आप किसी से नफरत कर सकते, पर दिसोत की भावना रख सकते, अपने मस्तिस्ठ को उन भावनाओं में उल्जाक सकते हैं, बहुत आसान है, इसे कर सकते हैं, क्योंकि इसकी लिए पहले सिच्छित हो चुके हैं, मगर उस व्यक अगर माफ कर देते हैं या भूल जाते हैं तो आपको देवाचन का मार्ग अपने आप खुल जाता है आपकी पास एक सार भौ में खिर्दय होना चाहिए कहना कितना आसान मगर प्रयास कर सकते हैं बुद्ध ने कैसे परिस्थितियों को देखा उसी तरह देखी अगर आपकी स सोच उचस्तर की होनी है तो जीवन से लिए बड़ी सरव हो जाएगी गत बीश सालों में हमारे सारे रिष्टे समाप्त हो गए थे अनावसक जगरों पर जाना बंद हो गया था हां जब भी कोई सारुजनिक शेवा का छण मिलता है तब हम जाते हैं कोई मुसे कहता है किजिए तुम मैं कहता हूँ कि ध्यान में बैठिये मैं संतूर बजाता हूँ प्रभुधता का शॉर्ट कट यह पुस्तके हैं लंबा रास्ता मत चुनिए कोई परिच्छा लेने नहीं जा रहा है छे महिने बाद दुबारे इस पुस्तक को पढ़ेंगे पुस्तक नहीं ब पाते हैं कि यह समाप्ठ हो गया है अंजाने व्यक्तियों को अपना अनुभा सुनाई है पुस्तके एक क्रिस्चल का आकार होती हैं जब इसको पढ़ते हैं बोलते हैं तो था चीजों का परिचालन करते हैं यह दैवी रूप हो जाता है आपकी सोच अगले लोकों की सोच ह हो जाती है अपने 24 घंटे के कैलेंडर में पुस्तक का ध्यान का एक स्लाट निधारित कर देचिए आप उची सोच के लोगों को या लोगों का नेटवर्ग बना लेते हैं आज वर्ल्ड बुक डे हैं मुस्तेश को सेलिबरेट के जिए और निश्यत रूप से आज एक पु झाल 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 झाल